आप अपनी स्प्लेंडर प्लस एक्स्टेक को मोबाइल से कनेक्ट करके कौन-कौन से फायदे ले सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको लाइप प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ क्योंकि आज मैं इस बाइक को अपने इस मोबाइल से कनेक्ट करके दिखाऊंगा इस से पहले जब मैंने इस बाइक को कनेक्ट करने की कोशिस की थी तो ये बाइक कनेक्ट नहीं हो पाई थी क्योंकि ये ओफिसेल अपडेट नहीं हुई थी तो इनके एप्लिकेशन में अब ओफिसेल अपडेट आ चुका है और अब आप आज देखेंगे कि कैसे यह बाइक step by step connect होती है तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile के play store में यह play store है यहाँ पर जाने के बाद आपको hero ride guide या फिर hero x connect मैंने पहले से सर्च कर रखा है तो इसको मैं connect करूँगा और यह जो पहला application आएगा hero ride guide इस पे आपको यहाँ पर आपको install करना है 15MB का यह application है जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पर OK आपको कर देना है और उसके बाद यह install होने लगेगा जैसे आपकी speed होगी mobile के network की वैसे ही install हो जाएगा आप देखेंगे hero ride guide और अब यह install हो रहा है तब तक यह भाई कहाँ पर पूरा पहले मैंने इसको एक बार connect करके देख लिया है तभी मैं आपको अच्छी तरीके से बता पाऊंगा क्योंकि भाई अब यहाँ पर यह हो चुका है और अब मैं इसको करता हूँ open और जब आप open करेंगे तो यह आपसे permission माँगेगा while using the app only this time तो मैं ऐसा कर देता हूँ और यह आपको access your call, access your contact इनका आपको allow कर देना है जिससे आप मतलब permission दे रहे हैं हर चीज की अब यहाँ पर यह background में भी यह चीज allow all time यहाँ पर आप जिसे allow only while using the app करेंगे तो नहीं होगा allow all the time कर देंगे और इसको काट देंगे तो यह get started अब आप यहाँ पर देखेंगे extreme, xpulse और glamour और यहाँ पर नीचे अभी यह splendor xtech आ चुकी है तो इसको मैंने खोल दिया और go to app setting में इसको ignore कर देता हूँ और आप चाहें तो ना करें आप पढ़ लें पूरा यहाँ पर मैं इसको connect कर देता हूँ अब interbike का नेम डालना है म मैं xtech डाल देता हूँ और connect कर देता हूँ अब okay अब यहाँ पर जो hero कहाई यह मैं permission देता हूँ allow कर देता हूँ और अब यह connect हो चुकी है यहाँ पर आप देखेंगे यह mobile की battery बता रही है यहाँ पर यह Bluetooth दिखा रहा है कि connect हो चुकी है और battery दिखा रही है यहाँ पर 77% यह मुझे फोन करो अभी मुझे फोन करेंगे इस पर फोन आएगा तो यहां पर दिखेगा और यहां पर मैसेज भी आपको दिख जाएगा मिस्स कॉल तो भाई जरा मुझे फोन करो यह फोन करेंगे मुझे यह देखे इनके मोबाइल से आ रहा है तो यहाँ पर आप देखेंगे वनसादी आदित्या का फोन आ रहा है यहाँ पर आप देखेंगे वनसादी आदित्या यह आप पढ़ सकते हैं यहां पर यह आपको कॉल का सिंबल पूरा अच्छी तरीके से दिख रहा है और यहां पर अब भाई ज़रा एक बर काट दो मिस कॉल दिख जाएगी है अब आप यहांपर देखेंगे यह मिस कॉल बन चुकी है कि यहांपर पता लग रहा कि आके कट गई तो मतलब मिस कॉल हो चुकी है अब यह मुझे जेसे कि सेंड करेंगे मैसेज मैं आपको दिखाऊंगा यहां पर यह एक मिनिट एक मिनिट अब जैसे मैं भाई जड़ा मैसेज यहां पर एक भाई खोलो जड़ा तो अब जैसे कि मैं यहां पर मैसेज टाइब करता हूँ और यहां पर मैं एच लिख देता हूँ और सेंड करता हूँ यहां पर आप देखेंगे यह अभी यहां पर जैसे यह मैसेज बना हुआ अब मैं इसको एक बार आफ कर देता हूँ और off करने के बाद अब आप देखेंगे call और ये SMS सारी चीजें हट जाएंगी और अभी मैं आपको जैसे इनके mobile से यहाँ पर दिखाता हूँ यहाँ पर message करने के बाद connect हो चुका है जैसे आप यह ना सोचें यह connected हो चुका है और अब वह हाँ कुछ भी लिखो भाई message करो अब यहाँ पर आप देखेंगे message आएगा और यहाँ पर आप देखेंगे यह message आ गया और ऊपर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह message आ चुका है एक बार फिर से phone करो भाई यह देख सकते हैं वनसादी अधित्या का phone आ रहा है यहाँ पर mobile में भी और यहाँ पर यह आ रहा है phone यहाँ पर यह symbol बन चुका है जिससे आप यह देख सकते हैं कि इसमें जब चलाते रहेंगे तो आपको यह सुधा रहेगी कि आप अपने mobile की बैटरी देख सकते हैं और call देख सकते हैं, miss call देख सकते हैं और यह SMS इसमें देख सकते हैं और यह देखना है भाई कि WhatsApp का मैसेज जाता है कि नहीं जाता है भाई, WhatsApp चलाते हो हाँ देखो मुझे नंबर सेफ करके देखो कि जाता है कि तब तक मैं यहाँ पर दिखाता हूं इनके अप्लिकेशन में आपको बैटरी, strong network, strength बताएगी, signal बताएगी, strong है और यह एक miss call है, दो SMS में हैं और अगर आप इनके यहाँ पर option में देखेंगे प्रोफाइल है, about us, safety guideline है, terms of use, जैसे safety guideline में बताया जाएगा कि helmet helmet पहन के चलो, ज्यादा rough riding मत करो, यह सारी चीज़ें आपको बताएगी और बाकी आप जैसे नोटिकेशन, terms of use, यह सारी चीज़ें कर सकते हैं, अब यहाँ पर smart mode है, on है, इसको बंद कर देंगे, तो यह सारी चीज़ें आप कोई message करो जरा, अब यह जिसे अगर कोई, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट भाई, अभी okay मत करना मैं इसको हटा देता हूँ, अब देख यह देखे, यह आ गया message, दूसरे नमबर से भेज दियो क्या, तो यहाँ पर WhatsApp का message नहीं दिखा है, लेकिन अगर आपको कोई text message करेगा, तो इसमें आपको दिखेगा, तो यह है Hero Splendor Plus X-Tec का features, जिसमें आपको पता चल जाएगा, अगर आप बाइक चला भी रहे हैं, तो कि इसका phone आपको उठाना है, मतलब जिसे हरबड़ी में आप phone उठा लिये, तो accident होने का chance रहता है, लेकिन इसमें देख के आपको पता चल जाएगा कि किसका phone आ रहा है, आपको उठाना है या नहीं उठाना है, तो इससे आप अच्छी तरीके से जानकारी कर सकते हैं, बस इत कर सकते हैं, किसी भी बाइक या स्कूटर के लिए समपर कर सकते हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें, और आप अपने इस चैनल को, बाइक पॉइंट वाइम इन्टू एंड राहूल को सब्सक्राइब करके, ब